कोविट-19 में प्रयोग होने वाली एंबुलेंस की नियमिस सफाई होना अत्यंत आगशक है साफ एंबुलेंस में स्वास्त कर्मी सुरक्षित रहते हैं यदि एंबुलेंस को ठीक प्रकार से साफ नहीं किया गया है तो स्वास्त कर्मीयों में कोरोना वाइरस के संकर्मन होने का खत्रा बना रहता है एंबुलेंस को नियमित दिन में दो बार साफ करना आवशक है इसके अत्रिक जब भी एंबुलेंस द्वारा कोविड अथवा उसका संदिक्ध रोगी ले जाया जाता है तो उसके पश्चाद भी निर्धारित PPE किट पहन कर एक निर्धारित विधिद्वारा एंबुलेंस को साफ किया जाता है सबसे पहले रोगी के संपर्क में आने वाली वस्तुएं जैसे स्ट्रेचर, हैंडिल, रेलिंग, फर्ष, अथवा एंबुलेंस की अंद्रूनी सतह को साबुन पानी द्वारा गीले कपड़े से साफ किया जाता है गीले कपड़े से साफ करने के बाद एक प्रतिशत हाइपोख्लोराइड सलूशन से संक्रमण से मुक्त किया जाता है यह जान लेना आवेशक है कि सतोहों से हाइपोख्लोराइड गोल का संपर्क लगभग 30 मिनट तक होना चाहिए इसके लिए हाइपो क्लोराइड का गोल लगा कर उसको हवा द्वारा ही सूखने देना चाहिए उसको किसी सूखे कपड़े से नहीं पोचना चाहिए जिस कपड़े से हाइपोख्लोराइट घोल द्वारा एम्बुलेंस को साफ किया गया है उसको दुबारा हाइपोख्लोराइट के घोल में नहीं डालना चाहिए उसको विदी पूर्वक निस्तारित करके दूसरी बार पोचने के लिए दूसरा कपड़ा प्रयोग में लाना चाहिए एंबुलेंस साफ करने के लिए हमेशा उपर से नीचे और अंदर से बाहर आते हुए साफ करना चाहिए हाइपोख्लोराइड घोल से एंबुलेंस की सतों को साफ करते समय कपड़े को एक ही दिशा में घुमाना चाहिए जैसे उपर से नीचे अथवा बाएं से दाएं इस कपड़े को दोनों तरफ नहीं घुमाना चाहिए एंबुलेंस में प्रयुक्त सभी उपकरणों को सत्तर प्रतिशत आईसोप्रोपिल अलकोहाल द्वारा विसक्रमित करना चाहिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि एंबुलेंस की जो मेटैलिक सतहे हैं उनके लिए एक प्रतिशत हाईपो क्लोराइड का प्रयोग करना चाहिए और जो नान मेटैलिक सतहे हैं उनके लिए सत्तर प्रतिशत आईसोप्रोपिल अलकोहाल का प्रयोग करना चाहिए जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ, एम्बुलेंस को नियमित रूप से दिन में दो बार साफ करना चाहिए, एवं जब भी रोगी को ले जाने के लिए इसका प्रयोग किया गया हो, तब प्रत्य एक बार भली भात बदाई गई विदी से साफ करना चाहिए एम्बुलेंस साफ करने के बाद एम्बुलेंस करमी अपनी PPE किट को उतारे एवं निर्धारित विदी से निस्तारन करें, निस्तारन करने के बाद अपने हाथों को साबुन पानी से और सैनिटाइजर से साफ करें, तथा एम्बुलेंस को दूसरे रोगी को इस्थानांतरन कर तयार रखे